आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आज हम इस वीडियो में जो है, जो बच्चे 2022 से 24 सेशन के लिए एडमिशन लिए हैं उनके लिए syllabus को विस्तार रूप से मैं डिस्कस कर रहा हूं, क्योंकि किसी भी तैयारी से पहले आपको syllabus जाना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि डीएलएड के कोर्स में syllabus अगर समझ में आ गया तो आप क्लास को समझ सकते हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं, पेपर जो आपका एफ वन है जिसमें समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ के बारे में जानना था, उसके ऊपर मैंने डिस्कस कर लिया है, पूरे syllabus के बारे में डिस्कस किया है कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया है। तो अभी हम जो है पेपर एफ टू की बात कर रहे हैं। तो पेपर एफ टू में जो है आपका जो इसका नाम है सबसे पहले वो जान लीजिए। पेपर एफ टू का नाम है बचपन और बाल विकास के बारे में जानना है। मतलब इस पेपर में जो है आपको खासकर बच्चे के बारे में, बचपन क्या होता है उसकी अवधारणा, उसके चीज़ों के बारे में जानना है, साथ ही साथ कैसे उनका बाल विकास होता है उसके बारे में जानना है। सबसे पहले ये बातें जान लीजिए कि इसका अध्ययन अवधि जो है आपका 80 घंटा है, और जितना घंटा में आपके कॉलेज टीचर समाप्त कर दे इसे, ऐसे तो पढ़ना पूरे साल के अंतर्गत है, बहुत सारी चीज़ें करनी भी होती है, समझ रहे हैं। और इसमें जो पेपर होता है आपका 100 नंबर का होता है, ये भी बातें आप याद रखिएगा, जिसमें आपका ये टोटल 100 नंबर देख सकते हैं, और जिसमें आपका 70 नंबर जो है बाहरी एग्जाम होता है एक्सटर्नल, और ये आपका 30 नंबर जो है कॉलेज के टीचर के हाथ में इंटरनल होता है, समझ रहे हैं। तो ये जो है आपको सेंटर पर जाकर एग्जाम देना होगा, और ये जो है आपके क्लास टीचर जो सब्जेक्ट टीचर होंगे उनके हाथ में नंबर होगा, जिसमें वाइवा या आपका टेस्ट लेकर ओरल लेकर असाइनमेंट के तौर पर आपको नंबर देते हैं। तो ये बातें आपको समझ में आ गया, समझ रहे हैं। और तैयारी से पहले आपको syllabus को जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि syllabus से पता चलता है कि आपको पेपर में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि इसी तरह आप लोग पढ़ते रहिएगा समझ में नहीं आएगा, और इतने बेहतर तरीके से मुझे नहीं लगता कि कोई आपको बताएगा, समझ रहे हैं। तो अभी हम बड़ी बारीकी से आपसे हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, ये सौ नंबर का पेपर आपका होता है। इस पेपर में जिसमें आपका जो है सत्तर नंबर का आपका एग्ज़ाम होता है बाहर ये वाला, और तीस नंबर आपका कॉलेज के टीचर के हाथ में रहता है। और ये जो होता है फर्स्ट ईयर में आपके टोटल एक हज़ार के एग्जाम होते हैं, समझ रहे हैं, जिसमें आपके कुछ नंबर जो है इंटरनल होते हैं, कुछ नंबर आपके एक्सटर्नल होते हैं। तो ये बातें आपको समझ में आ गई। अभी हम बात करने वाले हैं कि इसमें टोटल जो है कितने यूनिट आपको पढ़ने होते हैं। तो देखिए इसमें जो है टोटल आपको जो है यूनिट पाँच पढ़ने होते हैं, यूनिट पाँच पढ़ने होते हैं। और यूनिट पाँच में भी जो है बहुत सारे पॉइंट होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है जिसमें क्या-क्या पढ़ना होता है, एक एक करके जो है हम बड़ी बारीकी से समझेंगे, जानेंगे, समझ रहे हैं। तो देखिए इकाई वन की हम बात करें तो इसमें आपको जो है बचपन व बाल विकास की समझ के बारे में जानना है कि बचपन क्या होता है और बाल विकास कैसे होता है शुरुआत से, उसके बारे में जानना है। इसमें जो है आपको टोटल जो है चार जो है पॉइंट पढ़ना है यूनिट वन में। देख सकते हैं ये चार पॉइंट मैं यहाँ पर टिक कर रहा हूँ। अभी एक एक पॉइंट में क्या है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए पहला जो पॉइंट है बच्चे तथा बचपन मनोसामाजिक अवधारणा क्या है, बच्चे क्या होता है, बचपन क्या होता है, उसके मनोसामाजिक अवधारणा क्या होता है, इसके बारे में जानना है। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि पेपर वन में भी इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस हुआ है। और आपको जो है डीएलएड कर रहे हैं या बीएड कर रहे हैं ना, तो ये बच्चा जो होता है ना आपके लिए भगवान होता है। इसी के इर्द गिर्द जो है आपको चारों तरफ घूमना है, कहीं आगे पीछे नहीं जाना, इसी के इर्द गिर्द जो है आपको घूमना है, समझ रहे हैं। ये बच्चा हमारे लिए क्या है, भगवान है, इसी के इर्द गिर्द घूमना है। दूसरा पॉइंट की बात करें तो बचपन, देखिए बचपन को प्रभावित करने वाले कारक, करने वाले मनोसामाजिक कारक क्या है। बचपन को भी तो प्रभावित करते हैं। मैंने आपको बताया है कि जैसे पोषक हो गया, परिवार हो गया, या कोई घटना हो गई, ये सब सारी चीज़ें जो होती है बचपन को प्रभावित करती है, या उनको ऐसा माहौल नहीं मिल पाया, वातावरण नहीं मिल पाया, शिक्षा नहीं मिल पाया, तो ये सब बच्चों के वातावरण को या बचपन को जो है प्रभावित करता है, समझ गए। तो इसमें ये जानना है। तीसरे पॉइंट की बात करें तो इसमें जो है बाल विकास क्या होता है और उसकी अवधारणा क्या होता है, विकास के विविध आयाम क्या होता है, प्रभावित करने वाले कारक क्या, देखिए एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। इसमें भी जो है मनोसामाजिक कारक को जानना है प्रभावित करने वाले, और इसमें भी जो है कारक करने वाले, प्रभावित करने वाले कारक को ही जानना है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, बाकी आपके वही है, समझ गए। तो आपको ये पॉइंट थ्री में पढ़ना है। पॉइंट फोर में जो है वृद्धि एवं विकास में अंतर क्या है, वृद्धि किसे कहते हैं, ग्रोथ किसे कहते हैं, डेवलपमेंट किसे कहते हैं, इसमें जो है आपको अंतर संबंधों की समझ, अध्ययन के तरीके को बताना है। ये भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपके प्रश्न हर साल एग्जाम में देखने को मिलते हैं। पूछ लेता है कि वृद्धि और विकास में क्या अंतर है, या वृद्धि एवं विकास की विवेचना को बताएं। और यहाँ से इंपॉर्टेंट यह है कि बचपन को प्रभावित करने वाले कारक क्या क्या है उसकी विवेचना करें, विस्तार करें। यहाँ से दो प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, समझ गए। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो है वृद्धि एवं विकास है, ग्रोथ और डेवलपमेंट। तो वृद्धि जो होता है ना, एक समय जाकर जो है रुक जाता है। वृद्धि क्या होता है, एक समय जाकर जो है रुक जाता है। जैसे कि कोई बच्चा एक छोटा है, वह धीरे धीरे बड़ा हो जाता है, तो इतना बड़ा हो गया, उसके बाद वो फिर नहीं बढ़ता है, इतना इससे बड़ा वो नहीं बढ़ पाएगा, मतलब कि टीनेजर आने के बाद वो नहीं बढ़ पाता है। लेकिन ग्रोथ क्या है आपका, सॉरी ग्रोथ तो नहीं बढ़ पाता है, आगे चलकर ग्रोथ जो है लिमिट होता है, वो एक समय तक जाकर रुक जाता है। लेकिन आपका डेवलपमेंट जो है ना हमेशा होते रहता है। जो डेवलपमेंट आज इतना था दिमाग, कल इतना हो गया, कल इतना हो गया, मतलब कि जीवन पर्यंत चलते रहता है। विकास क्या है, सतत प्रक्रिया है जो कि हमेशा चलते रहता है जीवन से लेकर मृत्यु तक, समझ गए। ये पॉइंट आपको चार पढ़ना है यूनिट वन में। अब हम यूनिट टू की बात करें जो कि आपको नीचे दिख रहा होगा, यहाँ देख सकते हैं यूनिट टू में जो आपको क्या पढ़ना है, तो बच्चों का शारीरिक एवं मनोगत्यात्मक विकास के बारे में जानना है कि बच्चों का शारीरिक विकास कैसे होता है, मनोगत्यात्मक विकास क्या होता है, मतलब कि मानसिक विकास, चारित्रिक विकास, सहयोगात्मक विकास, चारित्रिक जो भी होता है ना, सहयोगात्मक, भावनात्मक, नैतिक, ये सारी चीज़ों के बारे में जानना है। इसमें खासकर जो है शारीरिक शिक्षा के बारे में जानना है, समझ गए। तो इसमें तीन यूनिट आपको जो है पढ़ना है, देख सकते हैं तीन यूनिट। पहला यूनिट है कि शारीरिक विकास की समझ, बच्चों का शारीरिक विकास कैसे होता है उसके बारे में जानना है। फिर आपको जो है मनोगत्यात्मक विकास के बारे में जानना है, जिसमें मानसिक आगे बहुत सारे विकास आ जाते हैं। फिर आपके जो थर्ड थर्ड बिंदु है ना, उसमें बच्चों के शारीरिक एवं मनो मनोगत्यात्मक विकास की समझ के बारे में। देखिए दोनों पॉइंट वही है, इसमें भी वही पॉइंट है, इसमें भी है, इसमें भी है। सारी चीज़ें जो है ना बच्चों के इर्द गिर्द ही घूमता है, बचपन विकास, यही सब सारे विकास के बारे में तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो इकाई दो है जो है जिसमें आपको बच्चों का शारीरिक एवं मनोगत्यात्मक विकास में पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें आपको जानना और पढ़ना है, समझ गए। तो ये तो बातें आपको समझ में आ गई होगी कि इसमें तीन पॉइंट पढ़ना है। अब हम जो है हम यूनिट थ्री के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यूनिट थ्री जो है ना आपका, यूनिट थ्री में भी जो है आपको तीन ही पॉइंट जो है पढ़ना है। जैसे इसमें जो है बच्चों के सृजनात्मकता के बारे में पढ़ना है, मतलब कि क्रिएटिविटी के बारे में पढ़ना है कि बच्चे जो है कैसे क्रिएट की कोई भी चीज़ों को कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे बनाते हैं। यहाँ पर पहला, दूसरा, तीसरा, तीन बिंदु जानना है। इसमें सभी जो है आपके बच्चों के क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड रहेगा। जैसे देख लीजिए सृजनात्मकता अवधारणा बच्चों के संदर्भ में भी विशेष महत्व, कि बच्चों जैसे क्रिएटिविटी थिंकिंग को कैसे डेवलप करते हैं, मानसिक सोच को कैसे डेवलप करते हैं। फिर यहाँ पर बच्चों के सृजनात्मक विकास हेतु विविध तरीके क्या है, बच्चों के मन में कैसे क्रिएटिविटी थिंकिंग लाएंगे। जैसे उन्हें एक पेन दे देते हैं तो पेन से कुछ बना ले, या कुछ चीज़ दे देते हैं, मिट्टी देते हैं तो मिट्टी से कुछ खिलौना बना ले, तो कैसे वो क्रिएट करता है, उसके थिंकिंग एबिलिटी के बारे में इसमें जानना होता है। फिर यहाँ पर थर्ड बिंदु जो है सृजनात्मकता प्रभावित करने वाले कारक, जो क्रिएटिविटी है उसको कौन से कारक जो है ए, मतलब डिसएडवांटेज के बारे में जानना है क्रिएटिविटी की, समझ गए कि कौन से कारक जो है प्रभावित करते हैं। तो इसमें आपके जो है तीन ही जो है पॉइंट पढ़ना है, समझ गए, इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला जो है काफ़ी ईजी है, आपको देख सकते हैं यूनिट फोर, ये पेपर टू होता है, थोड़ा ईजी होता है, समझ रहे हैं, पेपर टू आपके ईजी होते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा चीज़ें जो है आपके वर्तन, सभी चीज़ें तो आपके वातावरण से ही जुड़े हुए हैं, बच्चों से ही जुड़े हुए हैं, लेकिन थोड़ा सा ईजी हो जाता है। देखिए आपको यूनिट फोर में जो है खेल और बाल विकास के बारे में पढ़ना है। क्या पढ़ना है? खेल और बाल विकास के बारे में पढ़ना है। तो इसमें भी जो है आपको कितना यूनिट, तीन यूनिट ही पर तीन पॉइंट ही पढ़ना है। यूनिट तो आपको पाँच पढ़ना है, इसमें आपके तीन पॉइंट पढ़ना है। पहला जो है खेल से आशय क्या है, अवधारणा क्या है खेल की, खेल की विशेषता क्या है, बच्चों के विकास के संदर्भ में खेल का महत्व क्या है, ये सारी चीज़ें जो है आपको पूछता है। यहाँ से आपको जो है एक प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलता है, यहाँ से भी आपको जो है एक प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न जो है इर्द गिर्द रहता है, लेकिन एक एक प्रश्न तो एकदम फिक्स है, ये जो हम बोले ना ये फिक्स है, नहीं मिलेगा तो बोलिएगा, दम ये फिक्स रहता है। एक क्वेश्चन एक से ज़्यादा भी पूछा जाता है, लेकिन एक क्वेश्चन दम फिक्स ही फिक्स रहता है। हर एक यूनिट से आपके प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। दूसरा पॉइंट यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है, बच्चों के खेल क्या है, विविध प्रकार के एवं संदर्भ क्या है। जैसे कि पहला हमें जानना है कि बच्चों का खेल क्या है, बच्चों के खेल से आपसे क्या है, खेल का अवधारणा क्या है, खेल की विशेषता क्या है, बच्चों के विकास में खेल कैसे भूमिका अदा करता है। जैसे देखिए बच्चा खेलता है तो वो दौड़ता है, खेलता है, कूदता है, तो उसका मांसपेशियाँ चलता है, तो उसके शारीरिक विकास, सोचने समझने के विकास में, सहभागिता विकास में, आदान प्रदान करने में संस्कृति, क्योंकि जब वो खेलता है तो केवल अपने समूह में नहीं खेलता है, वो जब खेलता है तो वहाँ पर अनेक अनेक तरह के बच्चे होते हैं, अनेक तरह के समुदाय के, अनेक तरह के जाति धर्म के बच्चे आते हैं, तो उनसे क्या होता है, उनका सामाजिक विकास भी होता है, समझ रहे हैं, अंतःक्रिया करके। तो ये सारी चीज़ें इसमें जानना है। फिर यहाँ पर थर्ड पॉइंट की बात करें तो थर्ड पॉइंट में आप देख सकते हैं कि बच्चों के विविध खेल के बारे में जाना है कि बच्चों का देखिए यहाँ भी विविध प्रकार के संदर्भ, बच्चों का खेल क्या क्या है, जैसे लूडो खेलते हैं, चेस खेलते हैं, इंडोर गेम, आउटडोर गेम, ये सब सारी चीज़ें इसमें जानना है। फिर सीखने सिखाने के माध्यम के रूप में किसी भी पाठ को पढ़ाने के दौरान जो है अगर आप खेल विधि थे, मतलब कि रोल प्ले मेथड से या पे प्ले प्ले मेथड से पढ़ाते हैं तो बच्चे जो है आनंद रूप से उसे पढ़ेंगे, सीखेंगे। अगर बच्चों को डंडे दिखाकर पढ़ाएंगे तो वो समझेगा नहीं समझेंगे, लेकिन वही बच्चों को अगर खेल खिलाकर कबड्डी खिला दे, उससे अगर जोड़ घटाव की मात्रा सिखाए या कोई खेल खिला दे उससे सिखाए तो बच्चे जो है आसानी से वो सीख जाते हैं, समझ रहे हैं। आगे हम बढ़ते हैं अब यूनिट फाइव की तरफ। ये जो है तीन तीन पॉइंट इसमें आपको पढ़ना है। यूनिट फाइव आप देख सकते हैं यहाँ पर, यूनिट फाइव में जो है आपको जो है बच्चे और व्यक्तित्व विकास के बारे में पढ़ना है। क्या पढ़ना है? बच्चे और व्यक्तित्व विकास के बारे में पढ़ना है। इसमें भी जो है आपके तीन ही जो है क्या है पॉइंट है, देख सकते हैं। बच्चों के व्यक्तित्व विकास कैसे होता है, मतलब कि जो आपका मोरल डेवलपमेंट हो गया, बहुत सारे डेवलपमेंट होते हैं, उसका कैसे विकास होता है। यहाँ पर जो है ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको दो से तीन प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब सबसे पूछ लेता है ये जॉन बॉल्बी का सिद्धांत, फिर आपका जो है एरिक्सन का सिद्धांत पूछ लेगा, समझ गए। नैतिक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे का या कोहलबर्ग, ये चार जो है ना चारों इंपॉर्टेंट है। यहाँ दो से तीन प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट इस पेपर का पोर्शन है, सबसे इंपॉर्टेंट, समझ रहे हैं। चलिए एक एक करके जान लेते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो पहला देखिए, व्यक्तित्व विकास के विविध आयाम क्या है, और इसमें जो है एरिक्सन के सिद्धांत की विवेचना करें। इसमें आपको सिद्धांत पढ़ना होता है एरिक्सन का, कि एरिक्सन ने जो है व्यक्तित्व विकास के ऊपर जो है अपना सिद्धांत क्या क्या दिया। फिर यहाँ पर दूसरा है बच्चों के भावनात्मक संवेगात्मक विकास के पहलू क्या है, भावनात्मक मोरल डेवलपमेंट, फिर आपका जो संवेगात्मक है, मतलब बहुत सारे विकास होते हैं ना, क्रिएटिविटी आपके हो गए, सर्वांगीण विकास के बारे में इसमें जानना है। फिर यहाँ पर जो है जॉन बॉल्बी के सिद्धांत के अन्य प्रकार क्या है। जॉन बॉल्बी के सिद्धांत देखिए जो यहाँ पर चीज़ है ना, जीन पियाजे और कोहलबर्ग के सिद्धांत, ये चार जो है आपके पॉइंट इंपॉर्टेंट है। एरिक्सन के सिद्धांत, जॉन बॉल्बी के सिद्धांत, जीन पियाजे के सिद्धांत और कोहलबर्ग के सिद्धांत। यहाँ से आपके तीन प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, मतलब कि एक तो आपके दस नंबर वाले पूछेंगे और दो आपके पाँच नंबर वाले पूछेंगे, मतलब बीस नंबर जो है इस यूनिट से फिक्स है, अगर नहीं पूछे तो बोलिएगा, दम फिक्स है आपके इस यूनिट से प्रश्न पूछे ही जाते हैं जाते हैं, समझ गए। फिर यहाँ पर नैतिक विकास और बच्चे सही गलत की अवधारणा, जीन पियाजे और कोहलबर्ग के सिद्धांत। नैतिक विकास के सिद्धांत जो है कोहलबर्ग ने दिया था कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, इसके बारे में बच्चों की समझ कैसे होता है। तो ये जो है यहाँ से आपको तीन पॉइंट जानना होता है, जिसमें एरिक्सन के सिद्धांत, जॉन बॉल्बी के सिद्धांत, जीन पियाजे के सिद्धांत, कोहलबर्ग के सिद्धांत, समझ गए। काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका ये यूनिट है। तो आशा करता हूँ कि पेपर, पेपर F-2 जिसमें बच्चे और आपके बचपन और बाल विकास के बारे में जानना था, आप समझ गए होंगे कितना यूनिट आपको पढ़ना है, पांच पढ़ना है। एक एक चीज़ के बारे में मैंने विस्तार से आपको समझा दिया, जिसके बाद आपको जो है कोई भी अब syllabus को पढ़ने के दौरान जो है आपको कोर्सेज में दिक्कत नहीं आएगी। तो आप देख सकते हैं कितने मेहनत करके जो आपको विस्तार से मैंने syllabus बताई। ये syllabus जो है आपका ऑफिशियल है, ये syllabus चेंज नहीं होता है, syllabus आपका वही रहता है, समझ रहे हैं। syllabus में कोई चेंज नहीं है, आपका वही syllabus है, आपको यही पढ़ना है। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। आप चाहे लोग चाहेंगे तो ये syllabus को आप नोट भी कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।